नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। जैसलमेर के विश्व प्रसिद्ध सोनार कोर्ट में एक बार फिर राजशाही दौर जीवंत हो उठा। मौका था जैसलमेर राजघराने के चौवालीसवें महारावल चैतन्य राज सिंह के राज तिलक का। दुल्हन की तरह सजे सोनार फोर्ट में भारी संख्या में मौजूद लोगों के जयकारों के बीच 25 वर्षीय चैतन्य राज सिंह को महारावल के सिंहासन पर बैठाया गया। जैसलमेर के इतिहास में यह पहला अवसर था जब किसी आयोजन में एक साथ इतनी बड़ी संख्या में लोग उमड़ पड़े। बढ़ती संख्या को रोकने के लिए फोर्ट का मुख्य द्वार तक बंद करना पड़ गया। बीकानेर जिले में नगर निकाय आम चुनाव के दौरान शत प्रतिशत मतदान के साथ कोरोना एडवाइजरी की पालना की जागरूकता के उद्देश्य से शुक्रवार को नोखा के नगर पालिका सभागार में स्वीप आमुखीकरण कार्यक्रम आयोजित हुआ। कार्यक्रम में जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी और स्वीप प्रभारी ओम प्रकाश ने कहा कि शत प्रतिशत मतदान के लिए जागरूकता की जिम्मेदारी हम सभी की है। कोविड वैक्सीनेशन अभियान के अंतर्गत जोधपुर जिले के नौ चिकित्सा संस्थानों को चिन्हित किया गया। इसमें शहर के AIIMS Jodhpur, doctor S N medical संलग्न उम्मेद व मथुरा दास माथुर अस्पताल सीएमएचओ अधीन शहरी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र रेजिडेंसी व एक निजी अस्पताल मेडिपल्स के साथ ही ग्रामीण क्षेत्र के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बिलाड़ा, बालेसर, मथानिया, भोपालगढ़ आदि में कोविड 19 वैक्सीनेशन किया जाएगा। जोधपुर में कोरोना वैक्सीन की छत्तीस हजार सत्तर डोज आई है। बीकानेर में कोरोना से ठीक होने के बाद भी लोग आम पीड़ा को सह रहे हैं। किसी का सिर दर्द तो किसी को पैदल चलने में परेशानी तो किसी को स्वाद नहीं आ रहा। सांस लेने में परेशानी, चक्कर आना, थकान लगना, जोड़ों में दर्द जैसे लक्षणों से लोग परेशान हो रहे हैं। चिकित्सक इसे पोस्ट कोविड कॉम्प्लिकेशन कह रहे हैं। हालांकि ऐसे मरीजों का अस्पताल में भर्ती होने की जरूरत नहीं है, लेकिन उन्हें उचित चिकित्सकीय परामर्श जरूरी है। बीकानेर में कोविड से नेगेटिव होने के बाद भी मरीजों के लगातार पोस्ट कोविड ओपीडी में पहुंचने पर कॉलिंग प्रोजेक्ट शुरू किया गया। बहुचर्चित काला हिरण शिकार मामले में फिल्म अभिनेता सलमान खान को शनिवार को जोधपुर कोर्ट में पेश होना है। इस मामले में वे जिला एवं सत्र न्यायाधीश की अदालत में 16 बार हाजिरी माफी ले चुके हैं। कोरोना काल में ही उन्हें 6 बार हाजिरी माफी मिल चुकी है। इस बार भी उनके जोधपुर आने को लेकर संशय बना हुआ है। हालांकि उनके आने की उम्मीद कम बताई गई है। बीकानेर में शुक्रवार को पिछले दिनों से लगातार बढ़ते पारे ने तेज सर्दी का असर कम कर दिया है और वहीं दिन भर खुली धूप भी पारे को थामे हुए है। सात दिनों से अधिकतम तापमान 19 से 25 डिग्री के बीच चलने से सर्दी का एहसास थोड़ा कम रहा और वहीं शुक्रवार को यह 3 डिग्री बढ़कर 28.2 डिग्री तक पहुंच गया और इससे दिन में हल्की सर्दी का भी असर रहा। धूप भी खिली रही और दोपहर को यह स्थिति थी कि थोड़ी देर तक धूप में रहने से थोड़ी गर्मी का एहसास हो रहा था।
जोधपुर शहर के निकटवर्ती बोरानाड़ा स्थित शेखावटी आर्ट हैंडीक्राफ्ट फैक्ट्री में भीषण आग लगने से अफरा तफरी मच गई। दमकल कर्मियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। करीबन आधा दर्जन दमकलों को वहां बुलाया गया और फैक्ट्री में आग लगने का कारण अभी तक सामने नहीं आया। बुरादे में चिंगारी गिरने की आशंका भी जताई गई है। बीकानेर जिला कलेक्टर नमित मेहता ने कहा कि शनिवार को बीकानेर में पांच स्थानों पर कोविड वैक्सीन लगाई जाएगी और इन पांचों स्थानों सहित जहां पर वैक्सीन स्टोरेज की गई है वहां निर्बाध रूप से विद्युत आपूर्ति रहे, इसका पुख्ता प्रबंध किया जाए और साथ ही इन स्थानों पर राजस्थान प्रशासनिक सेवा के अधिकारी और वरिष्ठ चिकित्सक की ड्यूटी लगाई जाए ताकि जीरो एरर के साथ वैक्सीनेशन हो सके। भारतीय सेना की कोणार्क कोर द्वारा सेना दिवस के अवसर पर जोधपुर मिलिट्री स्टेशन में विजय रन के बैनर तले मैराथन का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम के अंतर्गत हाफ मैराथन 21, 10 और 5 किलोमीटर की दौड़ आयोजित की गई और अंत में मुख्य अतिथि लेफ्टिनेंट जनरल अनिल पुरी ने सभी वर्ग के विजेताओं को प्रशंसा प्रतीक के रूप में पुरस्कार प्रदान किए। जोधपुर के जिला कलेक्टर इंद्रजीत सिंह ने सुदूर गांव ढाणी में बैठे आमजन की समस्याओं के त्वरित निस्तारण के लिए एक नवाचार किया है। उन्होंने कोविड की परिस्थितियों के दृष्टिगत तथा आईटी के माध्यम से न्यूनतम संसाधनों द्वारा आमजन की समस्याओं के त्वरित निस्तारण के लिए ई चौपाल नवाचार की शुरुआत की। पहले दिन उन्होंने पंचायत समिति बाप की ग्राम पंचायत जांबा के लोगों के साथ ई चौपाल के माध्यम से संवाद किया। All India railway men's federation के आह्वान पर केंद्र सरकार की दमनकारी व मजदूर विरोधी नीतियों के खिलाफ मनाए जा रहे विरोध पखवाड़े के अंतिम दिन north western railway employees union ने जोधपुर में वाहन रैली निकाली। यूनियन के मंडल मंत्री मनोज कुमार परिहार ने बताया कि रैली के बाद रेल कर्मचारियों की समस्याओं पर निराकरण करवाने हेतु मंडल रेल प्रबंधक को ज्ञापन सौंपा गया। राजस्थान समायोजित शिक्षाकर्मी संघ एवं वेलफेयर सोसाइटी राजस्थान की जिला इकाई की ओर से मेडिकल चौराहे के पास स्थित राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा के नीचे एक दिवसीय सांकेतिक उपवास रखा गया। संघ के प्रदेश संरक्षक गोपाल छंगाणी ने बताया कि राज्य सरकार द्वारा सुप्रीम कोर्ट के आदेशों की अवहेलना की जा रही है, उनकी मांगों को नहीं माना जा रहा है। स्वच्छ भारत मिशन के तहत जोधपुर के नगर निगम दक्षिण तथा जालोरी गेट चौराहे पर स्वच्छता अभियान चलाया गया। महापौर दक्षिण वनीता सेठ ने इस अभियान का आगाज किया। अभियान के दौरान निगम कर्मियों के साथ ही महापौर सहित अन्य जनप्रतिनिधियों ने भी सहभागिता निभाई। उन्होंने हाथों में झाड़ी उठाकर साफ सफाई की। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।